हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Teachers Adda247 चैनल पर। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो शुरू कर दी है मैंने उस शॉर्ट वीडियो की सीरीज जिसमें आप लोगों को मिल जाता है भाई स्टीफन क्रेशन। स्टीफन क्रेशन के बारे में अगर हम बात करते हैं तो स्टीफन क्रेशन के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। पहले तो जो लोग नए आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बहुत शॉर्ट वीडियो में कम टाइम में कोशिश करने की शुरुआत करेंगे इस पार्ट को और शुरू करेंगे। पहली क्लास है तो आपका प्यार दुलार मिलना चाहेगा, ये मैं ज़रूर चाहूँगा, ज़रूर मिले। और इस सेशन को हम आगे ले चलेंगे, धीरे धीरे एकदम हाई लेवल पर पहुंचाएंगे। नाम वगैरह का झंझट मत पालिएगा प्लीज़ इस वाले सेशन में, क्योंकि आपका टाइम जाएगा और 15 मिनट में ज़्यादा हम कंटेंट देने की कोशिश करें और आप लोग भी ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करो, क्योंकि टॉप आएंगे इसमें ज़्यादा, है ना, मतलब कंटेंट इसमें मिलेगा आपको ज़्यादा, तो नाम लेंगे तो फिर नहीं हो पाएगा। आप लोग इसको समझना, ये मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को। यहाँ पर देखो 1:45 से 2 पीएम तक ये क्लास मिलेगी आपको रोजाना। Stephen Krashen theory of second language acquisition. अब देखो ज्यादातर हम क्या करते हैं सेकंड लैंग्वेज को, अभी तक हमने क्या जाना था, सेकंड लैंग्वेज को हम क्या करते थे, अधिगम करते थे। समझिएगा मेरी बात को, सेकंड लैंग्वेज को हम क्या करते थे भाई, अधिगम करते थे। लेकिन यहां पर सेकंड लैंग्वेज को एक्विजिशन कहा गया है, सेकंड लैंग्वेज को ग्रहण की बात की गई है, अधिग्रहण की बात की गई। दो शब्द होते हैं, अर्जन और अधिगम, दो चीजें होती हैं ना। बिल्कुल आज फर्स्ट क्लास है क्या शॉर्ट वीडियो का, बिल्कुल फर्स्ट क्लास है, सभी लोग ध्यान दीजिए और बता दीजिएगा। फर्स्ट क्लास शुरू कर रहे हैं, बहुत ही जबरदस्त, एक एक वीडियो आपको नहीं मिलेगी कहीं। स्टीफन क्रेशन की थ्योरी है। स्टीफन क्रेशन के बारे में अगर बात करते हैं, द्वितीय भाषा सिद्धांत, द्वितीय भाषा अधिग्रहण का सिद्धांत इन्होंने दिया है। अब इन्होंने इस चीज को प्रूफ करने के लिए किस किस चीजों पर बात की है, ध्यान से समझना कि जो सेकंड लैंग्वेज होती है, इससे पहले जितनी भी हम लोगों ने थ्योरी की थी वो सेकंड लैंग्वेज को अधिगम और फर्स्ट लैंग्वेज को अर्जन कहते हैं। मतलब एक्विजिशन फर्स्ट लैंग्वेज, देसी भाषा में अगर कहें कि मातृभाषा को अधिगम बताया जाता था और दूसरी भाषा को अधिगम, मतलब दूसरी भाषा को क्या कहते हैं हम, अधिगम, और मातृभाषा को अर्जन कहा जाता था, यही पढ़ा था। लेकिन स्टीफन क्रेशन की ये जो थ्योरी आई है, इन्होंने कहा नहीं, सेकंड लैंग्वेज का भी अधिग्रहण हो सकता है। और क्या-क्या इन्होंने तर्क दिए हैं उसके बारे में हम बात करेंगे।
ध्यान से समझ लेना एक एक चीज, अपने शब्दों में चाहे तो लिख सकते हैं। <clears throat> इतना खोजे तब जाकर के मिला है, कोई बात नहीं। अब देखिए यहां पर अगर बात करते हैं, भाषा अधिग्रहण के लिए सचेत व्याकरणिक नियमों के व्यापक उपयोग की आवश्यकता नहीं होती है। यह सब कथन किसका है? स्टीफन क्रेशन का ही कहना है। स्टीफन क्रेशन कहता है कि अधिग्रहण के लिए अगर हम किसी चीज को ग्रहित करना चाह रहे हैं, अपने अंदर एब्जॉर्ब करना चाह रहे हैं, समझना चाह रहे हैं, तो जरूरत हमें क्या है, सचेत व्यवहारिक नियमों के व्याकरण के उपयोग की आवश्यकता नहीं। वो कहता जरूरी नहीं कि हम हम अटेंटिव ही रहें हमेशा, 24 घंटे अटेंटिव रहें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर हम कुछ सीखना चाहते हैं, अगर हम सचेत हैं, मतलब चेतन मन से काम कर रहे हैं, ये जरूरी नहीं है। इसके लिए कठिन अभ्यास की भी आवश्यकता नहीं होती। और बहुत सारे लोगों का कहना है कि जब हम कोई चीज सीखना चाहते हैं तो हमें कठिन अभ्यास की जरूरत होती है, लेकिन भाषा के संबंध में इनका जरा ये नियम नोट कर लेना एक एक चीज। ये कहते हैं कि अधिग्रहण लिख लो, अधिग्रहण के साथ में सचेत लिख लो, व्याकरणिक लिख लो और साथ में लिख लो आवश्यकता नहीं होती है। मतलब भाषा अधिग्रहण के लिए सचेत व्याकरणिक नियम की आवश्यकता नहीं होती है। किसका कहना है? स्टीफन क्रेशन का, जिसकी हम थ्योरी पढ़ रहे हैं। दूसरा, इनके अनुसार ही कठिन अभ्यास की आवश्यकता भी नहीं होती किसी चीज को पढ़ने के लिए। तीसरा <clears throat> पॉइंट है इनका, अधिग्रहण के लिए लक्ष्य भाषा में सार्थक बातचीत की आवश्यकता होती है। लक्ष्य भाषा में ऐसा नहीं कि निरर्थक शब्द ही पढ़े जाएं। ये कहते हैं कि लक्ष्य भाषा अर्थात टारगेट लैंग्वेज, जिस भाषा को हम सीखना चाह रहे हैं, चाहे वो अंग्रेजी सीखना चाह रहे हैं, चाहे फ्रांस सीखना चाह रहे हैं, चाहे हिब्रू सीखना चाह रहे हैं, जापानी सीखना चाह रहे हैं, जो भी भाषा हम सीखना चाह रहे हैं उस भाषा के समर्थन की हमें क्या है, आवश्यकता होती है। मतलब कैसी होनी चाहिए, सार्थक होनी चाहिए। बड़ी बड़, बड़ा ही इंपॉर्टेंट बात की है। अभी तक जितने भी थ्योरी दी गई थी उसमें बातचीत पर बल दिया गया था, सार्थक और निरर्थक शब्दों का प्रयोग नहीं किया गया था। लेकिन इनकी ये जो थ्योरी है ये कहते हैं कि जो भी बातचीत हो, अच्छा कुछ इंग्लिश में आप चिंता ना करिए, आगे से मैंने यही प्लान किया है क्योंकि ये कुछ ऐसी थ्योरीज हैं जो आपको हर जगह देखने को मिलेंगी। तो अब जो मैं थ्योरी लेकर आऊंगा, और ये थ्योरी कोई करवाया भी नहीं होगा, तो इन सारी थ्योरी को हिंदी और इंग्लिश दोनों में लाने वाला हूं। तो आप बिल्कुल चिंता ना करिए, इस वाले पार्ट को भी मैं इंग्लिश में ही लेके आऊंगा। लेकिन आज की क्लास अभी आप प्लीज हिंदी में देख लीजिए, जो भी इंग्लिश का शब्द होगा मैं बता दूंगा, है ना। अधिग्रहण अगर बात करते हैं, यहां पर एक्विजिशन शब्द का इन्होंने प्रयोग किया है, अपने अधिग्रहण में इन्होंने एक्विजिशन शब्द का प्रयोग किया हुआ है। और आवश्यकता होती है। प्राकृतिक संचार जिसमें वक्ता का संबंध उसके उच्चारण के रूप से नहीं बल्कि उसके संदेशों से होता। जरा ध्यान दीजिएगा, वक्ता कौन? बोलने वाला, अर्थात यहां पर जो कम्युनिकेट करने वाला है वो ये कहते हैं कि सार्थक बातचीत में क्या होता है, प्राकृतिक संचार मतलब नेचुरल जो है ये बात करते हैं, नेचुरल कम्युनिकेशन के बारे में बात करते हैं, नेचुरल स्प्रेडिंग की बात करते हैं भाषा में, कि इसमें वक्ता का संबंध मतलब स्पीकर जो होता है, वक्ता अर्थात स्पीकर बोलने वाला का संबंध उसके उच्चारण रूप से नहीं होता कि वो गलत बोल रहा है या सही बोल रहा है, वो बात नहीं की जा रही है। बात की जा रही है उसने दिया गया संदेश क्या होता, वो संदेश जो दे रहे हैं उसको समझ रहे हैं कि नहीं, सामने वाला उसको समझ रहा कि नहीं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगला पॉइंट, सर्वोत्तम तरीके हैं कि जो चिंता की स्थिति में समझदार, अब देखो समझदार इनपुट एक इनके द्वारा दी गई व्याख्या है। अब इनको अगर हम इतना सारा पढ़ेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा, क्यों? इसको मैं किसी दिन डिटेल में पढ़ाऊंगा, लेकिन मेन मेन अभी जो है हम शॉर्ट वीडियो में क्या क्या है जो इंपॉर्टेंट है वो बता देता हूं। अब यहां पर ये जो है ना समझदार इनपुट क्या है, छात्र क्या है, वातावरण क्या है, जरा इसको देख लेते हैं। स्टेफन क्रेशन के बारे में अगर बात कर लेते हैं थोड़ा सा, तो स्टीफन क्रेशन कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय के पढ़े हुए हैं। भाषा विज्ञान के क्षेत्र में अगर बात करते हैं तो एक विशेषज्ञ है, अधिग्रहण और विकास के सिद्धांत में इनका विशेषज्ञता है। दो सिद्धांत इन्होंने दिया है, एक अधिग्रहण और दूसरा विकास का सिद्धांत। नोट कर लीजिए ये दोनों सिद्धांत। हिंदी की क्लास में इंग्लिश, बिल्कुल इंग्लिश नहीं है, हिंदी है। यहां पर बात करते हैं अधिग्रहण विकास का सिद्धांत, दो सिद्धांत जो इन्होंने बाकी दिया है। अगर बात करते हैं अंग्रेजी और द्विभाषिक अधिग्रहण का अध्ययन शामिल किया, इन्होंने जितने भी अपने शोध किए हैं, इन्होंने क्या किया था, एक गैर गैर अंग्रेजी और दूसरा द्विभाषी अधिग्रहण, द्विभाषा अधिग्रहण इनका सिद्धांत ये सेकंड लैंग्वेज के ऊपर इनका पूरा सिद्धांत है, ठीक है, शामिल किया गया है। 1980 के बाद उन्होंने 100 से अधिक जो है पुस्तकों का लेखन और प्रकाशित किया है। ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं, ये सब नहीं आता पेपर में, सिर्फ इतना याद रख लिए कि अधिग्रहण और विकास के सिद्धांत, और इसमें क्या किया, गैर अंग्रेजी और द्विभाषिक सिद्धांत पर इन्होंने वर्क किया है, ठीक है। अब अगला पॉइंट, स्टीफन, अगर हम बात करते हैं the hypothesis of the Krashen theory is the second language of acquisition. यहां पर किसके बारे में बात कर रहा है, फाइव हाइपोथेसिस, मतलब यहां पर परिकल्पनाएं कौन सी हैं क्रेशन के द्वारा द्वितीय भाषा अधिग्रहण के पांच परिकल्पनाएं इन्होंने दी हैं, मतलब पांच प्रकार के इन्होंने सिद्धांत दिए हैं। कितने प्रकार के सिद्धांत दिए हैं, तो पांच प्रकार के। फटाफट चुटकियों में नोट कर लीजिए कितने प्रकार के सिद्धांत भाई, पांच प्रकार के सिद्धांत दिए हुए हैं। अगला पे बात करते हैं कौन कौन सा, इंग्लिश में देख लीजिए, द एक्विजिशन लर्निंग हाइपोथेसिस। यहां पर अगर बात करते हैं कौन सा, मॉनिटर हाइपोथेसिस पहला है।
दूसरा कौन सा है? द इनपुट हाइपोथेसिस. तीसरा कौन सा, मतलब चौथा कौन सा है? ये चौथा हो जाएगा क्योंकि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। The affective filter hypothesis and natural order hypothesis. ये जो है पांच जो है इनके द्वारा दिया गया है। कौन कौन से पांच टाइप के हाइपोथेसिस हैं ये स्टीफन क्रेशन के। आप अंग्रेजी पढ़ रहे होंगे तब भी हेल्प करेगा, हिंदी पढ़ रहे होंगे तब भी पढ़ रहा होगा, भाषा से संबंधित संस्कृत में भी काम आएगा, मतलब जितनी भी लैंग्वेज पढ़ रहे होंगे, क्योंकि ये थ्योरी है तो आप किसी में भी इसका यूज कर सकते हैं। लेकिन आता है इसलिए करवा दिया। अब हिंदी में देख लो, अधिग्रहण सीखने की परिकल्पना। पहली परिकल्पना कौन सी है? अधिग्रहण सीखने की परिकल्पना एक है इनका। दूसरा मॉनिटर परिकल्पना, तीसरा जो है इनपुट परिकल्पना, और चौथा जो है प्रभाव फिल्टर परिक्रमा परिकल्पना और प्राकृतिक आदेश परिकल्पना। ये पांच प्रकार के इनके जो हैं परिकल्पनाएं हैं या क्षेत्र हैं जिसके ऊपर इन्होंने वर्क किया है। सर हिंदी में भी लिख दीजिए, चिंता ना करो आप, आपको मुझसे कभी कुछ कहने की जरूरत पड़ती है क्या? मैं आपके बारे में हमेशा ही सोचता रहता हूं। हिंदी की क्लास है तो हिंदी तो रहेगी ही रहेगी, अंग्रेजी एक्स्ट्रा, ठीक है। अब यहां पर आप लोगों के लिए अंग्रेजी भी यहां पर है, अधिग्रहण सीखने की परिकल्पना, मॉनिटर परिकल्पना। अच्छा ये क्या होता क्या है, ये छोटी सी क्लास में तो शायद नहीं हो पाएगी क्योंकि दूसरे सर की क्लास भी शुरू हो गई होगी। देखो यहां पर एक्टिवेशन लर्निंग डिस्ट्रक्शंस के बारे में बात करेंगे। ये पांचों हमने यहां पर लिख रखे हैं, लेकिन इसको मैं शुरुआत कर दूंगा मॉनिटर अधिग्रहण परिकल्पना की और अगले में, ठीक है। तो इसी के साथ में इस क्लास को हम करेंगे विराम, मिलेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद। इसको पूरा जरूर करूंगा मैं।